जैसा कि हम सभी को पता है कि शनि देव को सबसे क्रूर ग्रह में से एक माना गया है। माना जाता है कि शनि देव कर्म के देवता हैं। शनि देव जातकों के कर्म के आधार पर उनका न्याय करते हैं। कहा जाता है कि शनिदेव की जिस भी राशि पर अच्छी दृष्टि पड़ती है उसकी किस्मत चमक उठती है, लेकिन शनि देव की जिस भी राशि के ऊपर कुदृष्टि पड़ती है उसके जीवन में लगातार समस्याएं आती रहती हैं। आपको बता दें कि जल्द ही नया साल आने वाला है। ऐसे में कहा जा रहा है कि साल 2024 शनि देव का है और न्याय व कर्म के स्वामी शनिदेव इन सभी राशियों पर राज करने वाले हैं। माना जाता है कि ये साल धार्मिक प्रभाव वाला होने वाला है, जिसे लोगों को अपने कर्म पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। आपको बता दें कि जीवन में हर प्रकार के न्याय की उम्मीद कर रहे लोगों को इस साल वो मिलने वाला है जिसके बारे में वो सच में हकदार हैं। लेकिन शनि महादशा, शनि साढ़े साती और शनि ढैया से गुजर रहे लोगों को इस साल ज्यादा सावधान रहना पड़ सकता है। दरअसल उनको इस दौरान कठिनाइयों को सहने, चुनौतियों का सामना करने और अपने लक्ष्यों के प्रति लगन से काम करने के लिए प्रोत्साहित करता है। ऐसे में चलिए जानते हैं साल 2024 में किन राशियों पर शनि का प्रभाव पड़ने वाला है। तो आपको बता दें कि माना जा रहा है कि मेष राशि के लिए ये समय करियर और लंबे समय के लक्ष्य निर्धारित करने वाला होने वाला है। उनके लिए अनुशासन और धैर्य का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। साथ ही अगर कर्क राशि की बात करें तो शनि का प्रभाव कर्क राशि वालों की सेहत और काम पर पड़ने वाला है। इन राशियों के जातकों को अपने रूटीन को व्यवस्थित करने की जरूरत पड़ सकती है। साथ ही अपनी भलाई का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। वहीं वृषभ राशि पर शिक्षा, यात्रा और व्यक्तित्व के विकास के मामलों में शनि का प्रभाव पड़ने वाला है। साथ ही शनि के गोचर का प्रभाव मिथुन राशि पर साझेदारी और रिश्तों को प्रभावित कर सकता है। ऐसे में जिम्मेदारियों पर ध्यान देने की जरूरत हो सकती है। सिंह राशि की बात करें तो सिंह राशि पर शनि का प्रभाव रोमांस, रचनात्मकता और अभिव्यक्ति के क्षेत्र पर हो सकता है। वहीं कन्या राशि पर शनि का प्रभाव घर, परिवार और भावनात्मक सुरक्षा के क्षेत्र पर होने वाला है। वहीं कहा जा रहा है कि तुला राशि के जातक संचार, सीखने और यात्रा पर शनि का प्रभाव अनुभव कर सकते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों को वित्त, मूल्य और आत्मसम्मान के क्षेत्र में शनि के प्रभाव का अनुभव देखने को मिल सकता है।
धनु राशि के जातक आत्म अभिव्यक्ति, पहचान और जीवन के लक्ष्य पर शनि के प्रभाव अनुभव कर सकते हैं। वहीं शनि मकर राशि के स्वामी ग्रह माने जाते हैं। शनि के गोचर का प्रभाव मकर राशि पर अनुशासन, जिम्मेदारी और दीर्घकालिक लक्ष्यों को प्रभावित कर सकता है। साथ ही कुंभ राशि के जातकों को आध्यात्मिक विकास और आत्मनिरीक्षण के क्षेत्र में शनि के प्रभाव का अनुभव हो सकता है और मीन राशि के जातक सामाजिक संबंधों और समूह से जुड़े कामों में शनि के प्रभाव अनुभव कर सकते हैं।